नमस्कार मित्रों, जय शनिदेव। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, शनिवार के दिन जरूर खा ले यह एक चीज, फिर बिना मांगे ही आप करोड़ों के मालिक बन जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे क्या खाना पीना भी ज्योतिष शास्त्र के साथ जुड़ा हुआ है? जी हाँ दोस्तों, शनिवार के दिन कुछ चीज़ों का खान पान आपको बड़ा आदमी बना सकता है, अमीर बना सकता है। परंतु शनिवार के दिन कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिन्हें खाने की मनाही की गई है और दोनों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे आज की इसी वीडियो में। अगर आपने इस वीडियो को अंत तक देख लिया तो गारंटी है आप बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त कर लेंगे और अपनी जीवन शैली में एक अच्छा और पॉजिटिव परिवर्तन लेकर आएंगे। परंतु उससे पहले शनिदेव के सबसे अच्छे भक्त इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखे, आपकी बिगड़ी बनेगी, आपका बेड़ा पार होगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि ग्रह को न्यायप्रिय ग्रह माना गया है। शनिदेव कृपा प्राप्त करने के लिए शनिवार का दिन ही सबसे उत्तम होता है। शनिदेव ऐसा माना व्यक्ति को उसके कर्मों के अनुसार फल प्रदान करते हैं। शनिदेव के बारे में कहा जाता है कि इनकी कृपा से व्यक्ति पल भर में रंक से राजा तो वही नाराजगी से राजा से रंक भी बन जाता है। इसीलिए दोस्तों, शनिवार के दिन अगर आपको उनकी कृपा चाहिए तो हम कुछ ऐसी चीज़ें बता रहे हैं जिनका सेवन आपको शनिवार के दिन करना चाहिए। जो व्यक्ति शनिदेव के प्रकोप से बचना चाहता है या उससे राहत पाना चाहता है तो उन्हें शनिवार के दिन इन पांच चीज़ों का सेवन जरूर करना चाहिए। आपकी ज़िंदगी में जो आप चमत्कारिक परिणाम देखेंगे वो हिलाने वाले होंगे। सबसे पहले नंबर पर जो चीज़ आती है दोस्तों, वो है काले तिल। आपको इतना तो पता ही होगा, जब हम शनि मंदिर जाते हैं तो सरसों के तेल में हम थोड़े बहुत काले तिल डालते हैं, क्योंकि शनिदेव को काले तिल बेहद ही पसंद है। साथ ही शनिवार के दिन जो व्यक्ति काले तिल का दान करता है वो भी बड़ा शुभ फल प्राप्त करता है। काले तिल महादेव की शिवलिंग पर भी अर्पित किए जाते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र में काले तिल का बड़ा महत्व होता है। अगर आप शनिवार के दिन पूजन में काले तिल का इस्तेमाल करते हैं या फिर शनिवार के दिन काले तिल का सेवन करते हैं तो यह आपके लिए बहुत लाभप्रद हो सकता है। मान्यता है कि इससे शनिदेव के अशुभ प्रभाव से हमें मुक्ति मिलती है, जीवन में ईमानदारी आती है, कर्मठता आती है, सत्यता आती है, आगे बढ़ने की प्रेरणा आती है और आप बहुत अच्छा व्यवहार सबके साथ करने लगते हैं, जो जीवन में आगे बढ़ने का एक संकेत है। तो शनिवार के दिन थोड़ी ही सही, लेकिन काले तिल का सेवन यानी काले तिल जरूर खाइएगा, क्योंकि यह एक चीज़ आपके जीवन को पूरी तरह से बदलने की ताकत रखती है और इसका दान भी आप कर सकते हैं, शनिदेव को आप चढ़ा भी सकते हैं, तो सोने पे और भी सुहागा हो जाएगा।
अगले नंबर पर जो चीज़ आती है दोस्तों वो है उड़द के दाल की खिचड़ी। हम सभी ने खाई है और हमें इतना पता होना चाहिए उड़द की दाल काली होती है और इसका संबंध होता है शनिदेव से। अगर शनिवार के दिन इंसान उड़द की दाल का दान करता है तो वो शनिदेव को अत्यंत प्रसन्न करने वाला होता है। और ख़ास तौर पर अगर आप शनिवार के दिन उड़द के दाल की खिचड़ी बनवा कर खाते हैं तो इससे बढ़िया और क्या ही हो सकता है। इसके बड़े ही फ़ायदे हैं, शनिदेव को ये प्रसन्न करने वाला है। माना जाता है इससे व्यक्ति को शनिदेव के प्रकोप से भी मुक्ति मिल जाती है। अब दोस्तों सीधी बात यह है कि शनिदेव इंसान के साथ तभी बुरा करेंगे जब उसके कर्मों में दाग होगा, तभी वो उसे दंड देंगे। अगर आपके कर्म अच्छे हैं, आप हनुमान जी के भक्त हैं, तो शनिदेव आपसे हमेशा प्रसन्न रहेंगे, क्योंकि शनिदेव के अंदर बहुत ही ज़्यादा विनम्रता है, अभिमान उनके अंदर ज़रा सा भी नहीं है। वो अच्छे को अच्छे नज़र से देखते हैं और जिनके कर्म बुरे हैं उन्हें दंड देने के अधिकार भी रखते हैं। ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो शनिवार के दिन खिचड़ी खाना, वो भी उड़द के दाल की, ग्रहों की स्थितियों के हिसाब से, शनिवार के हिसाब से बहुत अच्छा फलदायी हो सकता है। आप करके देखिएगा, आपके जीवन की परेशानियाँ धीरे-धीरे हल होने लगेगी। अब आप एक बात तो हम सभी को पता है कि शनिवार के दिन सरसों के तेल का बहुत बड़ा महत्व होता है, क्योंकि शनिदेव को भी सरसों का तेल चढ़ाया जाता है। पीपल के पेड़ के नीचे शाम को शनिवार के दिन सरसों के तेल का दीपक जलाया जाता है। ये काम तो आप करते ही है, लेकिन शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए आप एक काम और कर सकते हैं कि खाना भी सरसों के तेल में बनाना शनिवार के दिन शुरू कर दीजिए। सिर्फ शनिवार के दिन, बाकी आपके कोई पाबंदी नहीं है। अगर आप चाहें तो आप ऐसा कर सकते हैं कि अपने खाने की चीज़ों में सरसों के तेल का आप इस्तेमाल करें। यह शनिवार के दिन करना बहुत लाभदायक होता है। इससे ग्रहों की स्थितियाँ सुधरती है, धन आगमन के राह बहुत ज़्यादा खुल जाती है और इंसान का जीवन सही रास्ते पर चलने लगता है, उसकी बुद्धि सही काम करना शुरू कर देती है। आपने देखा होगा जो लोग गलत गलत चीज़ों का सेवन करते हैं उनकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, वो बेतुकी बातें करते हैं जिनकी बातों का कोई मतलब नहीं होता। तो आपको इन बातों को समझना होगा और इन लोगों से ज़रा बचकर रहना होगा और ख़ुद आपको अच्छे से अच्छी भोजन को करना होगा। अब दोस्तों जो काला चना होता है, शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए अगर आप काले चने का सेवन शनिवार के दिन करते हैं तो बिना कुछ करे ही बहुत कुछ आपके जीवन में हो सकता है। यदि इस दिन आपने काले चने का सेवन किया तो व्यक्ति के लिए यह बड़ा ही फायदेमंद होता है। माना जाता है इससे शनिदेव से भी मुक्ति मिलती है, जिससे आपके अटके हुए कार्य पूर्ण होने लगते हैं। अब इंसान के जीवन में अक्सर यही होता है कि काम बनते बनते बीच में अटक जाता है, तो आप शनिवार के दिन काले चने खाना शुरू कर दीजिए, आपका कोई भी काम बनते बनते बीच में नहीं अटकेगा।
अब जिस चीज़ के बारे में हम दोस्तों बात करने वाले हैं वो आप सभी की पन पसंदीदा है, आप उसे बड़ा ही प्रिय समझते हैं, आप उन्हें बड़ा ही चाहते हैं, तो वो चीज़ है दोस्तों गुलाब जामुन। अब आप सोच रहे होंगे इतने स्वादिष्ट व्यंजन को खाकर भी क्या किस्मत को चमकाया जा सकता है? तो हमारा आंसर है दोस्तों बिल्कुल सही कहा। यदि कोई व्यक्ति शनि ग्रह के दोषों से पीड़ित है तो उसे शनिवार के दिन गुलाब जामुन का सेवन अवश्य ही करना चाहिए। यह एक मिठाई है, साथ ही आप सेवन करने से पूर्व शनिदेव को गुलाब जामुन अर्पित कर सकते हैं और बाद में आप इसका सेवन करें। माना जाता है इससे शनिदेव प्रसन्न होते हैं और व्यक्ति को शनि दोष के नकारात्मक प्रभाव से निजात मिल जाती है, मुक्ति मिल जाती है और यह गुलाब जामुन आपके जीवन में बहुत ही ज़्यादा अच्छे नाम लेकर आ सकता है। अब दोस्तों हम बात कर रहे हैं कि शनिवार के दिन आपको किन चीज़ों से बचना है, किन चीज़ों का सेवन नहीं करना है, वरना ये आपके जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर सकते हैं। और सबसे पहले नंबर पर दोस्तों जो चीज़ आती है वो है कि शनिवार के दिन हमें दूध और दही का सेवन नहीं करना चाहिए। मान लीजिए आपके डेली रूटीन में ये आदत है कि आप दूध दही रोज़ाना खाते हैं, तो शनिवार के दिन एक बात का ध्यान रखें कि इसके अंदर कुछ मिला लीजिए, जैसे केसर हो गया, हल्दी हो गई, गुड़ हो गया, ये मिलाकर फिर बाद में खाइए, सादा मत खाइए, क्योंकि इसका संबंध शुक्र ग्रह से होता है, जो कहीं ना कहीं आपके जीवन में शनिवार के दिन खाने से दिक्कतें पैदा कर देता है। अगले नंबर पर जो चीज़ है दोस्तों वो है मदिरा पान। शनिवार के दिन भूल कर भी मदिरा पान नहीं करना चाहिए। कहा जाता है अगर शनिवार को मदिरा पान करते हैं तो शनिदेव नाराज होते हैं। अगर शनि शुभ स्थिति में है तब भी आपको शुभ फल प्राप्त नहीं होंगे अगर आप एक शराबी है या फिर अगर आप मदिरा पान करते हैं। तो जब जीवन सही ढंग से चल रहा है, सही ढंग से योग बने हुए हैं, भाग्य साथ दे रहा है, तो इस तरह की नासमझी या बेवकूफ़ी भरी हरकतें ना करें, नहीं तो आपका जीवन वही का वही रुक जाएगा। अगले नंबर पर जो चीज़ आपको नहीं खानी है शनिवार के दिन वो है दोस्तों मसूर की दाल। संभव हो तो शनिवार को मसूर की दाल मत खाइएगा। कहा जाता है इसका कनेक्शन होता है मंगल ग्रह के साथ और ये हमारे मंगल ग्रह को प्रभावित कर देता है, जो कि शनिदेव की क्रूर नज़र को बढ़ाने का कार्य करता है। माना जाता है कि शनिवार को मसूर की दाल का सेवन करने से शनिदेव का बुरा असर आपके ऊपर पड़ सकता है, क्योंकि इसका संबंध मंगल से है, जो क्रोधी स्वभाव रखते हैं, और जो शनिदेव है वो आध्यात्मिक स्वभाव रखते हैं। इसका विपरीत प्रभाव आपके ऊपर पड़ सकता है अगर आप शनिवार के दिन मसूर की दाल खाते हैं। दोस्तों जीवन में खाने पीने का बड़ा महत्व होता है।
जो भी बातें आज ज्योतिषीय आधार पर की गई है, जब आप उसके पीछे का वैज्ञानिक कारण देखेंगे तो भी आपको पता चलेगा ये वाकई में सही है कि हमें शनिवार के दिन इन्हीं चीज़ों का सेवन करना चाहिए जो हमारे ज्योतिष शास्त्र में, हमारे धर्म ग्रंथों में बहुत पहले बता दिया गया है। क्योंकि सनातन संस्कृति का ना तोड़ आया है, ना मुकाबला आया है और न ही कोई इस पर विजय प्राप्त कर सकता है। आपको भी बस इतना ध्यान रखना है कि हमने जो वीडियो में बताया है कि शनिवार के दिन इन्हीं चीज़ों का आप सेवन करें, इनसे आप दूर रहें। वो भी बताया है किन किन का सेवन आपको नहीं करना है, किन से आपको दूर रहना है। तो तुला राशि वालों, उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अभी के अभी लाइक कर दे, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।